हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग bhag karna सीखेंगे। तो चलिए हम bhag करना सीखते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आठ से हमें भाग देना है नौ सौ चौवन में। तो आठ से भाग देना है तो कैसे देंगे, तो सबसे पहले आठ का टेबल पढ़ेंगे। आठ कम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस। हम देखते हैं कि भाग में जब भी लगाते हैं तो पहले एक संख्या में लगाने के लिए सोचते हैं। तो यहाँ पर आठ कम आठ आ रहा है तो हम एक बार में आठ कम आठ लिख देंगे। अब दे सोचिए यहाँ पर आठ कम आठ हम इसलिए लिखे क्योंकि इसके नज़दीक है और इससे छोटा है। भाग जब भी करते हैं तो उसके नज़दीक लगाइए या उससे छोटा लगाइए, कहने का मतलब या उसके बराबर, लेकिन उससे बड़ा नहीं होना चाहिए। अब देखिए आठ कम आठ लगा लिए। अब यहाँ से घटाते हैं तो नौ में से आठ गया, कितना बचेगा एक। अब ऊपर से एक संख्या उतरेगी पाँच, उस पाँच को हम लोग लिख देंगे। तो एक पर पाँच कितना हो गया पंद्रह। फिर हम आठ का टेबल पढ़ेंगे और जो संख्या से यह सटीकता से लगेगा उसे हम लगा देंगे। तो आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह। अब देखिए सोलह इससे ज़्यादा हो रहा है, यानी दो ही बार में ज़्यादा हो रहा है, हम तो आगे काहे पढ़ें, तो इसलिए इसको हम एक बार में लगाएंगे, जिससे ज़्यादा होगा उससे पीछे हट जाएंगे। तो एक बार में लगाते हैं आठ एकम आठ। अब आप पंद्रह में से आठ को घटा लीजिए। पंद्रह में से जब आठ घटाइएगा तो यानी पंद्रह में से आठ गया कितना बचेगा सात, सात बच गया। अब ऊपर से कौन संख्या उतरेगी, तो ऊपर से उतरेगी चार, ठीक, यानी ये हो गया आपको चौहत्तर। फिर आठ का टेबल पढ़ेंगे और इसके नज़दीक हमको जाना है, तो आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ छक अड़तालीस, आठ सती छप्पन, आठ अठी चौंसठ, आठ नमा बहत्तर। तो देखिए बहत्तर इसके न करीब है और छोटा भी है, तो हम डायरेक्ट लगा देंगे आठ नमा बहत्तर। इस तरह आप आठ नमा बहत्तर लगा दिए। अब इसको घटा लेंगे, घटाते हैं तो चार में से दो गया दो और ये कट जाएगा, यानी आपका जो नीचे दो बचा इसको आप शेष कहिएगा। क्या कहिएगा, शेष, यानी शेष आपको कितना बचा दो। इस तरह आपने अभी भाग देखा। आइए हम एक और उदाहरण लेकर आपको इसी में जो भी डाउट होगा उसको क्लियर करेंगे। देखिए यहाँ पर बारह से हमको इसमें भाग देना है, तो अब यहाँ पर एक अंक तो आठ है, इससे छोटा है तो हम दोनों को लेंगे, यानी आठ और सात यानी सतासी हो गया, इन दोनों में लेंगे तो क्या करेंगे, बारह कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पचे साठ, बारह छक बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, यानी सात बार में हमें इसके करीब आ रहा है क्या, चौरासी लिख देंगे। अब इसको क्या करेंगे, घटा लेंगे, तो सात में से चार गया कितना बचेगा तीन, ये कट जाएगा। और ऊपर से क्या उतरेगा, तो ऊपर से उतरेगा छः, तो ये हो जाएगा छत्तीस। मैंने अभी बारह का टेबल पढ़ा, उसमें आप क्या ने देखा कि छत्तीस आया, जी हाँ आया, बारह तिया छत्तीस, तो मैंने तीन बार में लगा देंगे इसको, बारह तिया छत्तीस, तो ये घट के कुछ नहीं बचेगा। अब ऊपर से एक संख्या उतरेगी चार, क्या आप बारह में चार लगा दीजिएगा, नहीं लगेगा, क्योंकि उससे ये छोटी है। जब ऐसी स्थिति आ जाए तो इसके लिए आपको यहाँ पर एक शून्य दे देना है और ये ही शेष बन जाएगा।
आई होप कि आप इसको समझे होंगे। क्या किए, लास्ट में हमने ऊपर से संख्या उतारे तो यहाँ पर इससे नहीं लग रहा है क्योंकि इससे ही छोटा है, इसलिए इसके बदले यहाँ पर जीरो दे दिए, तो जीरो दे दिए। अब इसी को भाषा में समझ लिए, जीरो से जब इसको गुना करेंगे जीरो आएगा और चार में से जीरो घटाएंगे तो चार ही आएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर चार शेष लिख दिया। आई होप कि आपको यह वीडियो समझ में आया होगा और अगर समझ में आया होगा तो इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।